Welcome to my channel Inspire Pharma. तो पेश हूँ आज आपके सामने एक न्यू एंड बहुत ही यूजफुल टॉपिक पे वीडियो को लेके। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे न्यू वैकेंसीज रिलीज की गई है आयुर्वेदा फील्ड में National Institute of Ayurveda ने। तो उसी वैकेंसी से रिलेटेड प्रॉपर डिटेल में हम एक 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 चीज़ के बारे में बात करेंगे, जैसे उसमें कितनी वैकेंसीज रहेंगी, कौन से फील्ड में रहेगी, स्टार्टिंग डेट क्या रहेगी उसको अप्लाई करने के लिए, लास्ट डेट क्या रहेगी, उसमें एज लिमिट क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, ये सारे पॉइंट्स हमें इवन कि उसमें एप्लीकेशन फ़ी क्या रहेगी, ये वाले टॉपिक पे भी हम आज इस वीडियो में डिस्कस डिस्कशन करेंगे। I hope मेरी बाकी वीडियोस की तरह मेरी ये वाली वीडियो भी आप सबके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव एंड यूजफुल रहेगी। चलिए करते हैं स्टार्ट अपनी इस वीडियो को। Without any further delay let's get started. जैसे ही आप डीम टू बी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट ओपन करोगे, means National Institute of Ayurveda की वेबसाइट ओपन करोगे, तो आपको यहाँ पे एक पॉपअप मिल जाएगा जहाँ पे मेंशन किया गया है कि उसकी वैकेंसीज के बारे में, जो वैकेंसीज अभी रिसेंटली रिलीज हुई है उसके बारे में इसमें मेंशन किया गया। Vacancy notification Jaipur last date of सब, इस पे आप क्लिक जब इस पे आप क्लिक करोगे तो इस पे आपको ये स्क्रीन शो होगी जिसमें नोटिफिकेशन को फुल डिटेल में बताया गया। डिटेल नोटिफिकेशन पे आप क्लिक करोगे जैसे ही तो आपके पास एक पीडीएफ ओपन हो जाएगी जिसमें प्रॉपर डिटेल उन, उन्होंने अपनी डिटेल में डिस्कशन की हुई है। ये नोटिफिकेशन आपके सामने मेंशन है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर 2024 को रिलीज किया गया था government of government of India की तरफ से। तो इसमें अलग अलग फील्ड में आपकी वैकेंसीज रहेंगी, जैसे इसमें मेंशन है one post of Vaidya medical officer के लिए, उसके अलावा नर्सिंग ऑफिसर के लिए भी रहेगा, एमटीएस के लिए रहेगा, फार्मासिस्ट आयुर्वेदिक के लिए रहेगा, मीन्स अलग अलग पोस्ट के लिए बहुत सारी वैकेंसीज इसमें निकाली गई हैं अभी। जैसे यहाँ पे मेंशन है opening of of portal for online, means आपकी जो स्टार्टिंग डेट है वो रहेगी twenty ninth of October, means कल की डेट में ही आपकी एप्लीकेशन फॉर्म जो स्टार्ट हुआ दो बजे से, तो इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी चार दिसंबर, fourth of December twenty twenty four, means बहुत सारा बहुत टाइम है अभी आप सबके पास, तो आप इजीली ये वाली वैकेंसीज को फिल कर सकते हो। ये लास्ट डेट रहेगी चार दिसंबर पाँच बजे तक। तो इसमें आपकी नेक्स्ट वैकेंसीज है वैद्य, वैद्य में आपकी एक वैकेंसी रहेगी, उसके बाद क्लिनिकल रजिस्ट्रार रहेगा, उसमें भी एक ही वैकेंसीज रहेगी, और उसके बाद आपका आएगा अकाउंट्स ऑफिसर, उसमें भी एक वैकेंसी रहेगी आपकी, नर्सिंग ऑफिसर उसमें भी एक रहेगी, और फार्मासिस्ट आयुर्वेदा उसमें दो वैकेंसीज रहेंगी, और उसके अलावा आपका एमटीएस में रहेगा, मीन्स मल्टीटास्किंग स्टाफ में, उसमें ट्वेंटी टू वैकेंसीज रहेंगी, बाईस वैकेंसीज रहेंगी। हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो अलग है, पे स्केल अलग रहेगा, और आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो अलग ही रहेगी। तो हम बात करेंगे फार्मासिस्ट के लिए, फार्मासिस्ट आयुर्वेदा, उसका पे स्केल रहेगा, जो पे लेवल है वो रहेगा फिफ्थ फिफ्थ लेवल का। उसके अलावा उसमें दो वैकेंसीज है, मैंने अभी बताया, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए ही रिजर्व है।
उनकी एज लिमिट रहेगी थर्टी ईयर्स। थर्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट्स ही इस एग्ज़ाम को फिल कर सकते हैं। इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी? सबसे पहले तो आपकी प्लस टू जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है वो आपका क्लियर होना चाहिए, वो पास आउट होने चाहिए आप किसी भी सेंटर और state government board of education की तरफ़ से। उसके अलावा आपका यहाँ पे आएगा diploma in AYUSH nursing and pharmacy जो कि तीन साल का होना चाहिए। तीन साल से नीचे वाला डिप्लोमे वाला, जिनका डिप्लोमा तीन साल से नीचे वाली एजुकेशन रहेगी, वो कैंडिडेट्स इस एग्ज़ाम में इस पोस्ट को फिल करने के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। और उसके अलावा अगर आपके पास बी फार्म है आयुर्वेदा फ़ील्ड में, तब भी आप ये वाला एग्ज़ाम फिल कर सकते हो आराम से। उसके बाद हम बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ी की, कि जब आप ये एग्ज़ाम फिल करोगे तो उसमें आपको कितनी फ़ीस पे करनी पड़ेगी, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा यहाँ पे। तो इसमें हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग आपकी जो फ़ीस है वो मेंशन करी, की गई है। जैसे pharmacist के लिए आपकी रहेगी two thousand rupees two thousand रहेगी जनरल एंड ओबीसी एप्लीकेंट्स के लिए। उसके अलावा जो एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस है, उनके लिए एटीन हंड्रेड मीन्स अठारह सौ। जैसे दो हज़ार और मतलब दो सौ रुपये का आपका डिफरेंस रहेगा जो E W S S C और एस टी कैंडिडेट्स हैं, बाकी जनरल और ओबीसी के लिए टू थाउज़ेंड ही इसमें एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। लेकिन ये जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी, जो application fee non non refundable है मीन्स आपकी जो ये जो फ़ीस है वो रिफंड नहीं होगी किसी भी सर्कमस्टांसेस में रिफंड नहीं होगी। इवन अगर आपकी एप्लीकेशन है जो वो रिजेक्ट होती है, उसकी रिजेक्शन लगती है, तब भी आपकी जो ये फ़ीस है two thousand rupees for general and OBC candidate eighteen hundred rupees for S C S T and E W S E W S candidates वो नॉन रिफंडेबल है रिफंडेबल आपको रिफंड नहीं मिलेगी ये चीज़। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपनी अनदर वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड यूजफुल कंटेंट के साथ। Till then like share and subscribe to my official YouTube channel Inspire Pharma. Thank you so much.